आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question is if A is a square matrix, अगर ए हमारा क्या है, square matrix है, such that A square is equal to A, then I plus A power 3 minus I is equal to, तो इसके बराबर कितना आएगा वो हमें बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे A square is equal to A, ठीक है, और यहाँ पे क्या गिवन है, I plus A raise to the power 3 minus I is equal to, ठीक है, तो यहाँ पे क्यूबिक इक्वेशन है, तो क्यूबिक इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी का whole cube that is equal to A cube plus में B cube plus three A square B plus three A B square. ठीक है, तो इसको ओपन करेंगे तो कितना आएगा, आई क्यूब प्लस में ए क्यूब प्लस में थ्री ए स्क्वायर बी, तो यहाँ पे आ जाएगा आई स्क्वायर ए प्लस में थ्री आई ए स्क्वायर, ठीक है, माइनस में I that is equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पे आई क्यूब कितना होगा हमारा, आई रहेगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स की कितनी भी पावर हो बट वो क्या रहेगा, आई, प्लस में ए क्यूब को क्या लिख सकते हैं हम, A square multiply with A, ठीक है, ये फिर से क्या बनेगा हमारा, आई बनेगा, तो यहाँ पे क्या बनेगा, थ्री आई ए, ठीक है, और यहाँ क्या बनेगा हमारा, ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, ए के बराबर, तो यहाँ बन गया थ्री आई ए माइनस में I is equal to zero. तो यहाँ पे क्या बचा हमारा, आई से आई कैंसिल हो गया, ठीक है, ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, ए, ए लिख सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ बन जाएगा A multiply with A, A square again, plus में अगर हम यहाँ पे थ्री आई ए प्लस में थ्री आई ए, तो ये कितना हो गया, six I A is equal to zero. ठीक है, ए स्क्वायर को क्या लिख देंगे फिर से, ए, ए प्लस में six I A that is equal to zero. A अगर हम कॉमन निकाल लें यहाँ से तो यहाँ क्या बचेगा, one plus six I that is equal to zero. One को क्या लिख सकते हैं, आई, ठीक है, I plus seven I is equal to six I, sorry six I is equal to zero. तो या तो ए की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो, ठीक है, या तो ए की वैल्यू ज़ीरो होगी या seven I is equal to zero होगा, तो दोनों में से एक चीज़ होगी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या ऑप्शन में दे रखा है हमें, ऑप्शन में क्या दे रखा है, seven I is equal to zero, एक चीज़ होगी यहाँ पे हमारे पास, ठीक है।
आंसर आ गया हमारा null matrix that is zero. ठीक है, तो यहाँ पे ये दोनों की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो। कोई एक भी ज़ीरो हुआ तो टोटल किसके बराबर बन जाएगा, ज़ीरो। ठीक है, तो हमारा आंसर हो गया null matrix that is zero. ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।